उत्तरप्रदेश के टावा के लिए मुसीबत का बड़ा सबब बना हुआ है अंडरब्रिज। आज जो दर बरसात के बीच में तो कारे में पुरी अंडरब्रिज में फस गई। नगरपालिका की टीम ने जल्दी एक को निकाल लिया लेकिन दूसरे को निकालने में करीब 40 मिनट से अधिक कबक लगा। लगालब हो गया है। क्या नाव ही है रवी से नौएड़ा से लखनो की साइट जा रहे थे बारिज तेज हो गई तो एक्स्प्रिस वे छोड़ दिया हमने। और एधर का रास्ता थोड़ा सा दिखाया वही चायवाई पीने के लिए अब पता नहीं था अंडर पास कितना गह रहा है लेवल नहीं पता था। तो थोड़ी सी गाड़ी आगे बड़ी रोखने की कोईश करी तब तक गाड़ी तयरने लगी। इतने लोग थे गाड़ी में हम दो लोग थे गाड़ी में अच्छा क्या करते हैं भ immersion हम जॉप कर रहा हैं प्राइवरेट सेक्टर में तो आप गाड़ी आपकी निकली आई लोगों ने हेल्प करी लोगल पब्लिक जो भी थी यहां की उन लोगों ने हेल्प करके निकाली अंडर पास की पाने में कितनी दिरगाप की गाड़ी फशी रही तो करीब करीब वही 15-20 मिनट कितना नोग सबाब थे हैं हम दो लोग थे अब वो तो गाड़ी डागनोसिक सें लगबक 6 मजे स्पीड से पानी करा एक गंटे दो गाड़ियां जो एक फोर्मिलर एक पर्देशी से उनको जानगारी नहीं थी अचानक फोर्मिलर उनकी जब फसी तो मैंने अपनी जैसी मसीन रेक्वियों के लिए बुलाई अचानक दूसरी गाड़ी स्टाइड से आई उ लगबक आत गंटा अब क्या किया जारा जो बादी जिरा हुआ है चार प्रोर यह हमारी अध्यत मोदा जोती कुता संटू ने जो दो मोटर एक ट्रा जो लगवाए है लगबक दो गंटे के अंदर जो पानी निकल जायागा वो मोटर हैवी है और पानी स्पीड से नकालते ह आरा जाग झालते है जो आरे टे जो है जाग झालते है जो दो जो हमारी जो खन्वाए है अजयाओ झालते है अँड़क दो घंटे